नमस्कार, मैं हूं श्वेता राज और आप देख रहे हैं BCCNEWSIND. दो हज़ार छब्बीस में ग्लासगो में होने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स से भारत को बड़ा झटका लगा है। इन खेलों से हॉकी, क्रिकेट, कुश्ती, बैडमिंटन और शूटिंग जैसे प्रमुख खेलों को हटा दिया गया है। इन खेलों में भारत का हमेशा दबदबा रहा है और अब तक इनसे भारत ने कुल दो सौ छियासी स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं। इस बदलाव से भारत के लिए पदक जीतने की संभावना को बड़ा नुकसान हुआ है। ग्लासगो कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन तेईस जुलाई से दो अगस्त दो हज़ार छब्बीस तक होगा, लेकिन इस बार खेलों की संख्या में भारी कटौती की गई है। नए प्रोग्राम में केवल दस खेल शामिल किए गए हैं, जैसे athletics, swimming, artistic gymnastic, track cycling, weight lifting, boxing, judo और बास्केटबॉल। पैरा एथलीट्स के लिए भी कुछ खेल शामिल किए गए हैं। यह निर्णय आयोजन की समय सीमा और बजट को ध्यान में रखते हुए किया गया। शूटिंग के लिए उपयुक्त रेंज ग्लासगो से सौ किलोमीटर दूर होने के कारण इसे भी हटा दिया गया है। पहले ऑस्ट्रेलिया ने इन खेलों की मेजबानी से इनकार कर दिया था, जिसके बाद स्कॉटलैंड ने आयोजन की जिम्मेदारी ली है। आयोजन समिति ने बताया कि वे इस बार केवल उन्हीं खेलों को शामिल कर रहे हैं जिनकी लागत कम हो और जिनमें दर्शकों की रुचि ज़्यादा हो, लेकिन भारत के लिए यह निर्णय पदक जीतने की संभावना को काफ़ी सीमित कर देगा। तो दो हज़ार छब्बीस कॉमनवेल्थ गेम्स भारत के लिए चुनौतीपूर्ण साबित हो सकता है।